हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel TH24 में। I hope कि दोस्तों आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज हम रिपेयर करने वाले हैं प्रो थ्री ईयरबड्स। और दोस्तों एप्पल प्रो थ्री ईयरबड्स नहीं है, ये सिर्फ प्रो थ्री ईयरबड्स हैं। तो, तो हम इन्हें घर पे ही और बहुत ही सरल तरीके से रिपेयर करेंगे। अगर आप भी करना चाहते हैं रिपेयर तो ये वीडियो आपके लिए, पूरा वीडियो ध्यान से देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों अगर आपके प्रो थ्री ना करके दूसरी कंपनी के ईयरबड्स हैं तो भी रिपेयरिंग का तरीका सेम ही होगा। ईयरबड्स में वैसे तो विभिन्न प्रकार की समस्याएं आती हैं, जैसे कि पहली समस्या और सबसे ज़्यादा ये आती है कि जैसे हमारा ये ईयरबड्स है, एक ईयरबड्स है, इसको कान में लगाते वक्त ये ज़मीन में गिर जाता है या पूरी डिब्बी की डिब्बी ये ज़मीन पे गिर जाती है, जिसके बाद ये वर्क नहीं करती है, या वाटर में भी गिर जाती है तो ये वर्क नहीं करती है। तो उस कंडीशन में क्या करना होता है कि आपको पेट्रोल से इस प्लेट को अंदर से ओपन करके और ये ईयरबड्स को पेट्रोल से साफ़ करना होता है, उसके बाद ये वर्क करने लगते हैं। और दोस्तों दूसरी समस्या क्या आती है कि ये जो यहाँ पर इसकी charging पिन है, इसमें कभी ना कभी किसी न किसी कारणवश वाटर लग जाने की वजह से यहाँ कार्बन लग जाता है तो ये चार्ज नहीं करता। तो आप उस कंडीशन में क्या कीजिए कि पेट्रोल से इसकी पिन को साफ़ कर लीजिए और ये दोबारा से चार्ज होने लगेगा। और तीसरी समस्या क्या आती है दोस्तों कि ये जो इसकी बैटरियाँ हैं, चाहे ये इसकी पॉकेट की बैटरी हो या इसकी बैटरी हो, ये ख़राब हो जाती है। तो सबसे पहली की बैटरियाँ ख़राब होगी तो ऑनलाइन ऑर्डर करके आप इन्हें मंगा सकते हैं और कैसे उनको फिक्स करना है वो मैं अभी आपको बताऊंगा। और दोस्तों चौथी समस्या क्या आती है कि हम दोस्तों इन्हें काफ़ी देर तक चार्ज कर देते हैं, जो कि चार्ज करने नहीं चाहिए। अगर देर तक हम चार्ज कर देंगे तो इसकी जो वो इसका मदरबोर्ड प्लेट है वो हीट कर जाती है, जिसकी वजह से ये ख़राब होने के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं या ख़राब हो भी जाते हैं। तो दोस्तों हमारे इस ईयरबड्स में क्या हो गया है कि अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये देखिए, ये जो इसका एक साइड का ईयरबड्स है, ये देखिए इस पर ब्लू लाइट जल रही है, ये देख सकते होंगे आप, ब्लू लाइट जल रही है और ये ओपन है, ये सही से वर्क कर रहा है। बट ये जो लेफ़्ट साइड वाला था ये क्या हो गया था कि कान में लगाते वक्त ज़मीन में गिर गया था। तो उसके बाद से क्या हो रहा है कि इसमें ब्लू लाइट नहीं जल रही है, ये आप देख पा रहे होंगे, ये वर्क नहीं कर रहा है और ये बाकी पूरा चार्ज हो रहा है और वर्क कर रहा है। तो हमें सिर्फ यही वाला रिपेयर करना है। तो दोस्तों और एक चीज़ और है, यहाँ पर आप देख लीजिए कि कार्बन तो नहीं लगा है। अगर यहाँ पर कार्बन लगा हुआ हो तो पेट्रोल से साफ़ कर लीजिए और उसके बाद एक बार लगा के देख लीजिए तो ये वर्क कर लेगा। बट हमारे इसमें कार्बन नहीं लगा, एकदम क्लीन है। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, यहाँ से ओपन करना है।
ये देखिए दोस्तों दोस्तों ये इसकी बैटरी होती है, ये दोस्तों इसकी बैटरी होगी है, होती है लम। और ये देखिए दोस्तों क्या हुआ है कि गिरने की वजह से दोस्तों इसका मैग्नेट जो है, ये मैग्नेट दोस्तों, ये मैग्नेट जो यहाँ पर लगा हुआ है, ये मैग्नेट, ये मैग्नेट असल में यहाँ पर फिक्स रहता है, ये मैग्नेट यहाँ पर फिक्स रहता है। तो इससे होता क्या है कि जैसे हमारे ईयरबड्स है, ये इसमें लगा मैग्नेट और ये मैग्नेट आपस में जब आकर्षित करते हैं एक दूसरे को, तब ये ब्लू लाइट जलती है और ये सही से चार्ज होते हैं। बट हमारे इसमें क्या हो गया कि ये मैग्नेट अपनी जगह से यहाँ से हट गया है। दोस्तों यहाँ पर फिक्स करना होता है। तो दोस्तों इसको कैसे फिक्स किया जाता है, तो दोस्तों इसे ऐसे आप नॉर्मली फिक्स मत कीजिएगा, उससे पहले आप ये जान लीजिए। आप पहले इस मैग्नेट को यहाँ पर ऐसे कीजिए, ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद मार्कर से ऊपर की तरफ मार्क कर लीजिए इस टाइप से, तो निकाल लीजिए। तो एक बूंद फेविक्विक उसी जगह पर डालिए, एक बूंद बस। और दोस्तों आपको इसमें किसी भी मेटल का यूज नहीं करना, हाथ से आपको करना है। और जिस तरह जिस तरह जिस तरफ हमने ये देखिए मार्क किया था, इस ये वाला ऊपर रखना है, बाकी जिस पे मार्क नहीं है वो नीचे की तरफ कर देना है। और बस इसको आगे की तरफ से रखा दीजिए और उसी जगह बस फिक्स कर दीजिए। ये देखिए, ये देखिए दोस्त। अब दोस्तों मैग्नेट फिक्स हो जाने के बाद अब दूसरा काम हमें क्या करना है कि इसमें ये जो चार्ज नहीं कर रहा है और ये वर्क नहीं कर रहा है, उस कंडीशन में हमें क्या करना होगा कि हमें यहाँ से डिसोल्ड कर लेना है इसको। ये देखिए डिसोल्ड कर लीजिए। बस इतना याद रखिए, ये जो ब्लैक और रेड वायर है ये बैटरी के, और वो बाकी जो दो होंगे वो स्पीकर के वायर होंगे। बैटरी के भी, बैटरी को भी है हमें दोस्तों यहाँ से ओपन कर लेना है। ये देखिए इसमें गैपिंग दी हुई है, इसको बाहर की तरफ निकालिए। दोस्तों अगर इस पर जब वाटर चला जाता है तो ये देखिए वाइट वाइट सब लग जाता है, इसी की वजह से हमारी ये वर्क नहीं करती। या फिर ऐसे भी ये ज़मीन में अगर गिर जाती तो इसमें क्या हो जाता है कि झटका लग जाता है, जिसकी वजह से इसके पार्ट्स काम नहीं करते हैं। जैसे कि एक इंसान का शरीर होता है, जैसे वो कहीं ना कहीं से गिर जाता है तो वो बेहोश हो जाता है, बट जैसे हम उस पर वाटर डालते हैं वो पुनः अपने क्या करेंगे, वाटर तो नहीं डालेंगे बट हम लोग पेट्रोल इस पर पेट्रोल डालेंगे, ये देखिए दोनों तरफ अच्छे से इसको साफ़ कर देंगे। और अगर आपका वाटर में गिरा था तो आपको धूप में भी रख देना चाहिए। बस दोस्तों इतना ही अगर आप कर लेंगे तो आपका एयरबड्स वर्क करने लगेगा। और दोस्तों जैसा कि मैंने बताया तो सिर्फ एयरबड्स था, अगर ये दोस्तों पूरी डिब्बी अगर गिर जाए ज़मीन में तो फिर इसको यहाँ से ओपन करना है, यहाँ से दोस्तों ओपन करना है, अंदर की प्लेट निकालनी है और उसको पेट्रोल से साफ़ कर देना है और वो भी वर्क करने लगेगी। तो बस दोस्तों ये हो गया। अब हम इसको फिर से फिक्स करेंगे उसी तरह। क्या डालना है, ये वाला जो सीरा है ये कटा हुआ ये नीचे की तरफ होना चाहिए, देख सकते होंगे। अब दोस्तों ये दोनों वायर हैं, ये स्पीकर के हैं, इसको भी फिक्स करना है, बट ये इसको हमें पहले पंच करना होगा ताकि ये हिले झूले नहीं। और दोस्तों स्पीकर के वायर को आप कोई सा भी वायर किसी भी तरह फिक्स कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि स्पीकर दोनों तरफ ही वर्क करता है इसलिए। ये देखिए दोस्तों सही से फिक्स हो गया है, आप देख पा रहे होंगे। अभी मैं आपको इसको चार्ज करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों सही से फिक्स भी हुआ। और ये देखिए दोस्तों ब्लू लाइट इस तरफ भी जली, ब्लू लाइट दोस्तों इस तरफ भी जली, ब्लू लाइट इस तरफ। और अभी देखिए एयरबड्स में भी ब्लू लाइट जलेगी, ये देखिए ब्लू लाइट जल रही है। तो दोस्तों रिपेयर हो चुके हैं हमारे ईयरबड्स। अगर आपको हमारा रिपेयरिंग करना पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि मैं जो आगे टेक्निकल गैजेट्स पर वीडियो डालूँ वो आप तक पहुँच सके।